जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, जब आपकी शक्ति कोई उतार लेता है तो आपके साथ ये चीज़ें होने लगती हैं। अब शक्ति को वापस कैसे बुलाएं? जी हाँ दोस्तों, कुछ भक्त हैं बेचारे जिनके साथ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, जिनके पास शक्तियाँ होती हैं माँ काली दुर्गा की, अन्य देवी देवता की, लेकिन जब तक उनका कोई गुरु नहीं होता जो अपनी पूजा पाठ से शक्तियों को प्राप्त कर लेते हैं, सिद्धि साधना से, मंत्र जाप से, तो उनके साथ अधिकतर करके क्या होता है, कुछ भक्त हैं, कुछ तांत्रिक हैं, कुछ गुरु हैं, जो ऐसे लोग हैं उनकी शक्तियों को उतार लेते हैं। तो बेचारे वो ऐसे ही हाथ मलते रह जाते हैं, उनकी शक्ति उतर जाती है। फिर वो अपनी जो आपके ऊपर से उन्होंने शक्ति उतारी है उससे वो अपने कार्य कराते हैं और आप वहीं के वहीं रह जाते हैं। तो जिनकी शक्ति उतर जाती है उनके पास से हट जाती है, कोई उतार लेता है या कोई पकड़ लेता है, अपने कार्य कराता है उनसे, तो उस व्यक्ति के साथ ऐसा होने लग जाता है जैसा मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ। और ये भी बताऊँगी अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो आप अपनी शक्ति को वापस कैसे बुलाएं, सब कुछ बताऊंगी। लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो भाई जितने भी काली माता के भक्त हैं या अन्य देवी देवता के भक्त हैं, मतलब जो व्यक्ति अपने घर में माँ भगवती की, अन्य देवी देवता की सच्चे मन से पूजा पाठ करता है भाव से, उस व्यक्ति को उसी के देवी देवता की शक्ति प्राप्त हो जाती है पूजा पाठ करते करते, और उसको पता भी नहीं चलता कि हमें शक्ति प्राप्त हो चुकी है। जब वो किसी भगत या तांत्रिक किसी भी ऐसे व्यक्ति के पास जाते हैं, उससे अपने बारे में पूछा लेते हैं, तो वो उसे सामने वाला तुरंत बता देता है कि भाई तेरे पास ये शक्ति है और ये तेरे को तेरी पूजा पाठ से प्राप्त हुई है, या तो फिर ये तेरे को कुंडलिनी शक्ति मिली है, सब कुछ बता देता है। जब जाके उन्हें पता चलता है कि भाई हाँ हमारे पास भी शक्ति है। अब क्या होता है, वो कभी किसी दर दर भटकते हैं, तांत्रिकों के पास, भक्तों के पास, गुरुओं के पास, तो वहाँ जाके क्या होता है कि वो तो बेचारे अपने भले के लिए जा रहे हैं, ठीक है, जो भी व्यक्ति जाता है अपने भले के लिए जाता है, और वहाँ जाके उनके साथ क्या सीन हो जाता है, कोई भी ऐसा इंसान उसके ऊपर हाथ रख दे तो वो समझ जाओ आपकी शक्ति वहीं के वहीं उसने उतार ली है। और जैसे ही आपकी शक्ति उतार ली होगी तो आपको सपने के माध्यम में अपनी शक्ति के दर्शन होना बंद हो जाते हैं पहले नंबर पे, ठीक है। जैसे मान लो आप काली माता के भक्त हो, आपको माँ काली के दर्शन होते रहते सपने के माध्यम में, तो कुछ दिनों तक आपको माता काली के दर्शन होना बिल्कुल बंद हो जाएंगे जब तक आपकी शक्ति बंधन में रहेगी।
ठीक है? क्योंकि वो आपके पास आएगी ही नहीं तो आपको दर्शन कैसे हो जाएँगे? तो कुछ भक्तों के साथ ऐसा ही होता है, पहले उन्हें माँ काली के दर्शन होते थे, कुछ समय से बंद हो गए होना। तो आपकी शक्ति किसी ने उतार ली है, तभी आपको दर्शन होना बंद हो गए। दूसरी बात, आप अपनी शक्ति से अपने कार्य कराते थे, आपके सारे कार्य मतलब सारे काम करती थी, सारी मनोकामना आपकी पूरी करती थी माता काली। और अब कुछ दिन से ऐसा हो गया है कि माता काली हमारी कोई सुनती ही नहीं है, मनोकामना नहीं करती पूरी, हम कुछ भी मांगते हैं तो हमें प्राप्त नहीं होता है। तो ये चीज़ें आपके साथ जब होने लगती है जब आपकी शक्ति उतर जाती है आपके ऊपर से, ठीक है, चाहे वो कोई भी उतार ले या कहीं से भी कोई बंदा उतार ले, लेकिन आपकी शक्ति जब उतर जाएगी तभी आपके साथ ये सब चीज़ें होने स्टार्ट हो जाती हैं। तीसरे नंबर पे, जब आप पूजा पाठ करते हो तो आपको कुछ अनुभव होते होंगे। पूजा पाठ करते समय जब आपके पास शक्ति थी तो अनुभव होते होंगे, अब शक्ति किसी ने उतार ली है तो बिल्कुल भी अनुभव नहीं होते, कुछ भी नहीं होता, संकेत भी नहीं मिलते, सब कुछ एकदम बंद हो जाता है और आप काफ़ी ज़्यादा दिक्कत परेशानी में आ जाते हैं। आप यही सोच में पड़े रहते हैं दिन रात की, पहले तो हमें माता के दर्शन होते थे, पहले तो हमारी माता से बात होती थी, पहले तो माता हमारे सारे कार्य करती थी, लेकिन अब ऐसा क्या हो गया कि माता ना तो हमारे पास आ रही है ना हमारे कार्य कर रही है, और हम क्या करें। अब आपको बताऊं, जब आपकी शक्ति किसी ने उतार ही ली है तो आप कम से कम पाँच शनिवार माँ काली के मंदिर में जाओ, माँ काली के मंदिर में जाके अपने ऊपर से सात नींबू उतार के माता काली को मंदिर में जाकर ही चढ़ाओ, ठीक है। जो माता काली का हवन होता है, जो मंदिरों में अग्नि जलती रहती है, उसमें सब अपना भोग चढ़ाते हैं, तो उसी में आप अपने ऊपर से सात बार उतार के सात नींबू हर शनिवार को जाकर चढ़ाओ और पाँच शनिवार तक आपको ये कार्य करना है अगर आपको अपनी शक्ति को वापस लाना है। और चाहे इसमें देखो आपकी भी गलती हो गई तो आपको अपने घर में लगातार सात दिन या पाँच दिन तक माता काली को भोग लगाना होगा मीठे में पान का, लगातार रोज़ लगाना होगा अगर आपको अपनी शक्ति को वापस बुलाना है तो। तो जैसे ही आप ये कार्य करना स्टार्ट कर देंगे तुरंत, तो आपकी जो शक्ति जिसके भी पास होगी, जिसने भी उतारी होगी, वो खुद ही आपके पास दौड़ी दौड़ी आ जाएगी और आपको फिर पहले की तरह संकेत, दर्शन होना, अनुभव होना सब कुछ स्टार्ट हो जाएगा और आपके कार्य भी जब ही होने लगेंगे जब आपकी शक्ति वहाँ से आपके पास आ जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को अच्छे तरीके से समझा दिया है। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें।